नमस्कार मित्रों, ओम शांति। आज का विजय मंत्र है, कोई हमें पसंद करे या हमसे नफरत करे, दोनों ही तर्क हमारे पक्ष में है। अगर कोई हमें पसंद करता है तो हम उनके दिल में होते हैं, और कोई हमारे से नफरत करता है तो हम उसके दिमाग में होते हैं। हमेशा अपनी सकारात्मक सोच को कम न होने दो या बदलने दो, बदलने न दो। क्यों? क्योंकि परिवार में रहते हुए, समाज में रहते हुए कई लोगों के सामने ये बातें आती हैं कि कोई हमें पसंद करता है तो गुणों के कारण करता है, तो वो भी एक लगाव बन जाता है। अगर कोई अवगुणों के कारण, कमियों के कारण हमारे से नफरत करता है तो वो दुर्गुणों को देखने के कारण उसके दिल में हमारे प्रति नफरत पैदा हो जाती है। दोस्तों, यहाँ आप देखेंगे कि दोनों चीज़ें हमारे लिए वैसे देखे जाए तो लगाव भी नुकसान है और नफरत भी नुकसान है। लेकिन ऐसे समय मुझे अपने जीवन में विजय बनने के लिए न किसी से लगाव हो, न किसी से प्रभावित हो, न किसी से नफरत हो। हाँ, अगर दूसरा कोई कर रहा है तो वो उसकी प्रॉब्लम है, उसके कारण मुझे दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं हर एक के बारे में सोचूं कि मैं इसकी पसंद बनूं, वो मुझे पसंद करे, ये संभव नहीं है। हर एक की अपने विचार है, हर एक की अपनी बुद्धि है, हर एक अपने थिंकिंग से सोचता है। इसलिए आप दूसरों के बारे में न सोचते हुए अपने श्रेष्ठ कर्म करते चलो। भगवान को जो पसंद है, विवेक को जो पसंद है, उसके ऊपर आप अटेंशन दे दो। रही दूसरी बात कि वो भले नफरत कर रहा है, हम उनके दिमाग में रहेंगे, लेकिन मुझे उसके प्रति नफरत नहीं करनी है, क्योंकि नफरत भी हमारे शक्तियों को नष्ट करती है, लगाव भी हमारे गुण और शक्तियों को नष्ट करता है। इसलिए मेरे तरफ से मुझे हर एक के प्रति शुभ भावना और शुभ कामना रखनी है। अगर कोई करता भी है तो उसके प्रति मुझे ईश्वर को यही कहना है कि उसका भी भला हो, उसको भी भगवान सद्बुद्धि दे, ताकि वो अपने जीवन के अंदर हर एक के प्रति गुण देखे, हर एक के प्रति अपना अच्छा व्यवहार रखे, तो इससे क्या हो जाएगी, हमारी जो सोच है वो सकारात्मक हो जाएगी और सकारात्मक सोच से उसके जीवन में परिवर्तन आएगा। कभी भी ये नहीं सोचना है आपको, क्योंकि बहुतांश लोग दूसरों के व्यवहार से प्रभावित होके अपने विचारों को बदल देते हैं। हम अपने सकारात्मक विचारों को कभी भी चेंज नहीं करना है और जब आपकी हंड्रेड परसेंट उसके प्रति सकारात्मकता होगी तो वो आप ही चेंज हो जाएगा। Thank you, all the best. सबको ओम शांति।